Hello Everyone, Welcome in PCC Academy YouTube Channel आज के इस वीडियो लेक्चर में हम CSS का next part cover करने वाले हैं हमारा CSS W3 CSS framework चल रहा था उसी का हमारा ये next वीडियो लेक्चर रहेगा चलिए देखते हैं पिछले वीडियो लेक्चर में हमने कहां तक cover कर लिया था तो हमने पिछले वीडियो लेक्चर में कहां तक cover कर लिया था हमने start किया था CSS framework इसके अंदर हमारा पिछले वाले वीडियो लेक्चर तक हम W3 CSS panel पढ़ चुके थे W3 CSS border पढ़ चुके थे W3 CSS font पढ़ चुके थे और W3 CSS text भी पढ़ चुके थे यहां तक हमारा सारा मेंटर पिछे वाले वीडियो लेक्चर तक हमारा सभी पूरा cover है आज हम W3 CSS table और W3 CSS list और W3 CSS image देखेंगे और grid चुकी एक advanced topic है इसको हम अलग से एक वीडियो लेक्चर में देखेंगे यह grid इसलिए अलग देखेंगे क्योंकि यह हमारा पहले का पढ़ा हुआ नहीं है HTML में हमने table पढ़ी थी HTML में आपको जैसा की ग्यात होगा हमने table पढ़ी थी हमने उसके बाद में CSS में भी table की within properties देखी थी उसके बाद में हमने list भी पढ़ी भी है HTML में भी और CSS में भी और images भी हमने पढ़ी भी है तो अब सिर्फ इनकी classes यूज करके इनकी properties के बारे में हम अध्यन करेंगे तो चलिए start करते हैं आज हम आप मैं आपको सीधा CSS W3 School की website पर लेकर के चलूँगा जहां से कि हम सीधा direct ही वहां से ही मैं आपको practical बता दूँगा ताकि आप वहां से भी practical कर सको किस प्रकार से यहां से practical करना है अगर आप download करना चाहें तो आपको मैंने download भी बता दिया है तो अपना पहला topic रहेगा CSS से tables CSS से table जैसा कि आपको पहले मैं बता चुका हूँ table क्या होती है, कैसे work करती है table की properties का use कैसे करते हैं आज हम table की classes का use करके table में विविन प्रकार के effects लाएंगे तो जैसे कि यह normal table बनाई भी है इसमें सबसे पहले अपन classes देख लेते हैं table की classes कौन-कौन सी है इसके लिए अपन क्या लिखेंगे w3.css provide the following class for table कौन-कौन सी class w3.css के द्वारा हमें provide करवाई जाती है यदि हम लिखते हैं w3.table तो क्या होगा container for an HTML table के लिए container tag container open हो जाएगा table के जैसा एक structure open हो जाएगा अगर अपन लिखते हैं w3.stripped क्या लिखते हैं w3.stripped तो अपने stripped table आ जाएगी student stripped table क्या होती है जिसमें एक रो में color नहीं आता एक रो में color आता एक रो में color आता जैसा कि आपको ये दिखरा होगा ये stripped table है उसके बाद में अपन table का border लगाने के लिए w3 border का use करेंगे तो कैसे table आ जाएगी border table आ जाएगी आपको ये classes याद ही करनी पड़ेगी इसमें कोई भी आपको ऐसा नहीं है कि आपको याद नहीं करनी है आपके exam में एक क्रशन आते हैं उसके बाद में अपने लिखेंगे w3 border से border table आ जाएगी w3 border अगर class यूज करेंगे तो उसमें साथ में border line भी आ जाएगी इससे तो क्या होगा केवल table के border आएगा ऐसे केवल table के border आएगा और border लिखेंगे तो border के साथ में ये ऐसे line भी border की आ जाएगी w3 center class का use करेंगे तो center table content जो table का content है वो कहां आ जाएगा column के बिल्कुल से center में आ जाएगा w3 hoverable hoverable property अपन कई बार पढ़ चुके हैं इससे table के उपर cursor ले जाएगे तो hover मतलब cursor उपर ले जाएगे तो उसका color भी अपन change कर सकते हैं और सभी property का एक साथ use करना है तो अपन क्या लिखेंगे w3 dash table dash all all properties set हो जाएगी table की जितनी properties उपर अपने लिखी है वो सभी एक साथ में क्या हो जाएगी set हो जाएगी I hope आपको classes के नाम याद हो चुके होंगे चलिए अब अपन basic table से start करते हैं देखिए अगर आपन लिखते हैं क्या लिखते हैं the w3 table ये लिखते हैं ये class लिखते हैं w3 table class लिखते हैं तो ऐसे normal एक table आती है जिसमें ना तो कोई border आएगा ना कोई line का border आएगा तो चलो इसको एक example से अपन समझते हैं जैसे मैं यहीं से example ले लेता हूँ ये देखिए example मैंने ले लिया है तो जैसे एक table बनाई है सबसे पहले किस tag का use किया गया है table tag का use किया गया है उसमें class क्या लगाई है w3 table class लगाई है w3 table class लगाई है उसमें tr है, th है ये आपको बताने की आवशकता नहीं है तो देखिए एक normal सी table आ चुकी है और उसमें किसी प्रकार का कोई भी border बगेरे नहीं आया है तो I hope आपको basic जो table है ये clear हो चुकी होगी अगली table कौन सी है stripped table w3 इसके stripped table बनाने के लिए अपन क्या लिखेंगे w3 stripped क्या लिखना है w3 stripped आपको लिखना है ताकि इसमें क्या add हो जाएगा zebra stripped add हो जाएगी ऐसे एक में grey color दिख रहा होगा आपको एक में white color है एक में grey color है एक में white color है चलिए देखते हैं इसका भी practical देख लेते हैं देखिए एक में table आपने लिखा क्या है w3 stripped लिखा है w3 stripped लिखते ही एक में grey color आगया एक में white color है एक में grey color आगया तो ये कौन सी table होती है stripped table होती है अगर हमें ऐसे table में border चाहिए जैसे लिखा हो है देखो ये border ये line आपको दिखरी होगी देखो border line ये border है ये कब आएगी जब border table लगाएंगे क्या लखेंगे के लिए W3 border ये border line आ जाएगी अभी बाहर वाला border आपको नहीं दिखरा होगा वो अपन next class में देखेंगे देखिए अगर बाहर वाला border की ये तो आपको border अपने आपे उपर property भी देखी थी अब है stripped border stripped border का मतलब एक grey color में एक white color में जैसे इस preview में आपको दिखाया गया है यहाँ पर मैंने लिखा W3 table इससे आपकी table आगी है जिसमें कोई border नहीं होता W3 stripped ये stripped आगी है W3 border stripped भी है और साथ में lining का border भी है उसके बाद में around table अभी जैसे ये border आ रहा था line वाला और stripped आ रहा था आपको केवल कुछ नहीं करना इतना ही लिखना है W3 border क्या लिखना है W3 border इसका भी example देख लेते हैं तो देखिए बाहर वाला border भी आ गया W3 table अब मैं बाहर वाले border को एक बार आपको हटा करके दिखाता हूँ और इसको run करता हूँ देखिए बाहर वाला border नहीं आ रहा अगर इसको अपन वापस लाते हैं तो बाहर वाला border आपको दिखाई देगा तो border around table आपको समझ में आ गया होगा table के चारो तरफ का border क्या होता है around border होता है अगर सारा border चीए आपको बाहर का border भी चीए तो देखिए w3 all आपको कुछ भी नहीं करना सिर्फ table में class लगानी है w3 table all तो table all आ चुका है table अगर टेबल लिखते हैं तो देखिए क्या अंतर आता है देखिए simple table आईए जिसकी कोई border नहीं है और अगर table all लिखते हैं तो देखिए पूरा strip भी आगया है lining भी आगी है around border भी आगया है सारी property एक साथ work करती है उसके बाद में flipping कर सकते हैं अपन strip को to flip the strip start with a light gray color देखिए start with a light gray color आपको दिखरा होगा start में जो head section है उसके अंदर table की row के अंदर you must be define color used to table row तो आप table में color भी define कर सकते हैं देखिए मैंने लिखा है container flip stripped और flip करने के लिए table all property और यहाँ पे color दे दिया है light gray आप change भी कर सकते हैं light blue कर देता हूँ मैं change हो जाएगा आप देखिए यह है flipped flipped का मतलब जो table की first row है उसका color आप change कर सकते हैं आई होप आपके यह समझ में आगया होगा flipping these strips strip को flip भी कर सकते हैं उसके बाद में जो table के content है table में जो data है उनको कहां ला सकते हो आप center में ला सकते हो कहां ला सकते हैं अपन center में जैसे कि आपको यहाँ दिख रहा होगा चलिए यहां पर दिखाता हूं आपको आपको cable क्या लिखना है W3 centered क्या लिखना है W3 centered लिखना है table के जो data है वो कहां आ जाएंगे center में आ जाएंगे student यह आपको थोड़ा सा boring सा लग रहा होगा लेकिन यह हमारी मजबूरी है कि इसको याद ही करना पड़ेगा यह सारी classes आपके याद होनी चाहिए practical करने में आपको किसी प्रकार की कोई समझ्या नहीं आएगी अगर आपको एक column को center में करना है तो आपको केवल column के अंदर क्या लिखना है W3 center लिखना है देखिए दिखाता हूँ center वाला है वो सारा किस में आजाएगा टी एच में करना है टी डी में करना है जिस में करना है आपको देखिए यह 50 भी center में है यह 94 भी center में है 67 भी center में है तो इस प्रकार से आप column भी center में कर सकते हो right align करना है तो केवल आपको वहाँ पे क्या लिखना है इडी में ही लिखना है टेबल में नहीं लिखना है क्योंकि content को बोला गया है content को center में करने के लिए content को right में करने के लिए hoverable table का यह मतलब है कि इस पर देखिए mouse का cursor ले जाता हूँ तो इसका color change होता है hoverable content है तो मैंने यहां पर लिखा w3 table all सारी property लग जाएगी w3 hoverable hoverable से by default color आता है gray और अगर आप change करना चाते हो मैं चाता हूँ green color आए कैसा color आए green color आए तो आप run करके देखिए green color आ गया है इसमें मैंने change किया है बाकी hoverable by default कैसा होता है gray color होता है उसके बाद में color भी कर सकते हैं इसके color करने के लिए अपने यहां पर लगाएंगे w3 hover सकते हैं देखिए अलग लग दिया है इसमें पहले में color कैसा Red रएड है बिलकुल रेड आ रहे दूस्रे टी आर में देखिए green है तो green आ रहे इसमें ब्ल्य है और जरे में black है black आ रहे है पांचवे में green है green आ रहे है टेक्स इक पा कलर टेबल भी समझ में आ चुका होगा उसके बाद में कंबाइन करने के लिए अपने कंबाइन का देखी लिया आप बोडर कलास भी लगा सकते हो कलर भी लगा सकते हो फॉंट भी चेंज कर सकते हो कार्ड भी चेंज कर सकते हो सभी चेंज कर सकते हो कलर टेबल का हेडर करना आपक इसमें लिखना है row में जिस row को करना है, header वाली row को ही करना है अपने को तो header वाली row में ही आपको ये लिखना है. Color पूरी table color में चीए तो आपको क्या लिखना है? W3 color का नाम. Table के अंदर ही लिख दीजिए W3 color का नाम. मैं चाहता हूँ yellow हो जाए. तो मैं yellow लिख दूँआ और कर दूँआ run देखिए yellow table हो चुकी है उसके बाद में responsive table responsive table का आपको थोड़ा सा समझना है कि जैसे अपन अभी तो computer में काम कर रहे हैं तो अगर अपन responsive लिख देते हैं w3 responsive तो क्या होगा कि जैसे चोटे बड़े करते हैं table को देखिए आंकडे automatic चोटे बड़े हो रहे हैं कुछ भी कटता नहीं है और अगर responsive में हटा देता हूँ w3 due class में responsive अगर अपन हटा देते हैं तब देखिए क्या difference आता है तब अपने अक्सर कटने start हो जाते हैं अक्सर क्या हो जाते हैं कटने start हो जाते हैं अब देखिए ये अक्सर कट गए अपने और अगर responsive अपन लिख देते हैं तो इसमें अपने अक्सर देखिए table automatic device के साफ़ से छोटी और बड़ी होती है horizontal scroll bar भी इसमें आ जाती है अगर अपन बड़ी करते हैं जैसे आप computer यूज कर रहे हो तो बड़ी table दिखाई देगी अगर laptop यूज कर रहे हो अगर tablet यूज कर रहे हो अगर mobile यूज कर रहे हो तो इसके साफ़ से screen automatic क्या हो जाएगी table responsive हो जाएगी table को card के रूप में दिखाना है तो आप दिखा सकते हैं इसके लिए अपर लिखेंगे w3 card तो देखिए आपको दिख रहा होगा card के रूप में भी आपको दिखाई देगी जैसे मैंने card 4 लिखा है याँ पे मैं चाता हूँ की 2 पे आए तो देखिए shadow आ जाता है इसका 2 size का shadow है और ये अब 4 size का shadow है I hope आपके clear teeny चोटे अक्सर आ रहे है small font आ रहे है मैं लिख देता हूँ small तो थोड़े से इससे की ogym बड़े हो गए है जैसे मैं लिख देता हूँ medium medium मैंने लिख दिया तोortune hakk क्या चैनल medium होगे मैंने लिख दिया W3 large क्या लिख दिया large लिख दिया तो थोड़े X, X Large तो अक्सर और बड़े हो जाएंगी, मैंने लिख दिया Jumbo, तो और अक्सर बड़े हो जाएंगी. जैसर इसमें देर भी रखा है, Small के लिए आपको लिखना है W3 Small, और Large के लिए लिखना है W3 Large, और X Large के लिखना है W3 X Large, और अगर आपको XX Large लिखना है तो W3 XS Large, त्रिपल एक्स लार्ज लिखना है तो W3 त्रिपल एक्स लार्ज और लास्ट में जम्बो भी आप लिख सकते हो जिससे पहला तो बड़ा आता है और बाकि सारे एक्स लार्ज में आते हैं तो यह थी अपनी टेबल की प्रोपर्टीज यह मैंने जल्दी आपको इसलिए साइट पर आकर के आराम से अपना प्रैक्टिकल कॉपी पेस्ट करके कर सकते हैं यहां मैं आपको एक चीज बता दूँ कि आपको यह क्लासे जरूर याद रखनी पड़ेगी जैसे आपसे पूछ लेते हैं क्यशन कि अगर टेबल को जम्बो में करना हो तो निम्न में से कौ आनी चाहिए आई होप आपके क्लियर हो गया होगा अगली है अगली है अपनी टेबल हो गया डवलू थ्री सी लिस्ट डवलू थ्री सी एसस लिस्ट है लिस्ट भी अपनी ओडर्ड अनोडर्ड पड़ी भी है तो अपन केवल इनकी क्लासे देखनी है वो फटा फटा पने देख लेते हैं, w3 css list, तो list क्या होती है, जैसे व्यक्तियों के नाम है ये, और उनके photos आगी, तो ये list होगी, basic list केवल नाम होती है, तो उसके लिए आपको क्या लिखना है, w3 ul, क्या लिखना है, w3 ul, तो देखिए, w3 ul के अंदर केवल list आएगी, तो मैंने यहां पर class बनाय container बनाया, basic list नाम दिया, उसके बाद में, the w3 ul class create करीए अपरने, केवल आपको क्या लिखना है, w3 ul, w3 ul, और तीन व्यक्तियों के नाम लिख दिये, रेकिए, तीनों व्यक्तियों अलग लग आ चुके हैं, इसमें खास बात यह है कि प्रतेक व्यक्ति के नीचे, horizontal line, automatic add हो ज सकते हैं, जैसे border थीए, तो आपको केवल क्या लिखना है, w3 ul तो लिखना ही है, list के लिए, और w3 border अगर आप लिख देंगे, तो border को एक बार मैं हटा के आपको दिखाता हूँ, देखिए, अब कोई border नहीं आया, और अब वापस अपन अगर border लगाते हैं, तो चारों add किया गया है, तो आप change भी कर सकते हैं, जैसे मेरको इसको h1 में लिखना है, तो h1 भी कर सकता हूँ, मैं आपे h1, ये देखिए, ये header है, ताकि पता चले कि ये names है, क्या है, names है, उसके बाद में इसको भी आप card के रूप में set कर सकते हूँ, card की value आपको मैंने पहले है, style अगर आप width देना चाहिए, जैसे 50% आए, screen के उपर, मच आता हूँ, 70% आए, कितने percent आए, 70% आए, तो देखिए table ये 30% बच गया, screen का 70% style भी आप दे सकते हैं, और w3 card का use, आप इस प्रकार से कर सकते हैं, अगर list को center में लाना है, तो आपको क्या लिखना है, w3 center लि लिखना है, तो center में आगे, एक बार center अटाते हैं, तो by default left में आता है, left में आगी, और अगर center अपन वापस लिख देते हैं, तो किस में आ जाएगा, center में आ जाएगा, ये देखिए center में आ चुकी है, तो इस प्रकार से आप list का use भी कर सकते हैं, color list लेनी है, तो w3 color लगा चुके हैं, उसके बाद में है color item, color item name, item name में करना है, तो आपको li में लिखना पढ़ेगा, किस में लिखना पढ़ेगा, अगर आपको item में background color देना है, तो li में लिखना पढ़ेगा, किस में लिखना पढ़ेगा, li में लिखना पढ़ेगा, तो जैसे लिखा है li blue मैं इसमें लिख देता हूँ इसमें एक में और लिख के देखते हैं class equal to w3 w3 मैं लिख देता हूँ yellow अब देखिए निचे वाले में yellow आ जाएगा तो इस परकार से आपको ये ध्यान रखना है कि आप से पूछा क्या जा रहा है पूरी list में color चीए background में की item में चीए अगर list में चीए तो ul में लिखना है और अगर item में चीए तो li में लिखना पड़ेगा hoverable list बना सकते हैं जैसे mouse का cursor लेके जाते हैं तो इसका color क्या होता है change होता है तो इस परकार से hoverable color आप बना सकते हैं देखिए ये hoverable automatic by default gray color आता है ये भी आपके question आता है कि जब अपन w3 hoverable property का use करते हैं तो by default कौन सा color आता है तो कौन सा color आता है gray color आता है hover लिखते हैं तो color आप दे सकते हैं जैसे इसमें देखी आप देखिए अलग-लग color है तो आपको LIM के अंदर लिखना पड़ेगा w3 hover और color का नाम w3 hover फिर color का नाम देखिए अलग-लग color है red है, green है फिर blue है, फिर black है फिर orange है, आप ऐसे भी color change कर सकते हैं उसके बाद में अगर closable item आपको item को close भी करना है जैसे cut करना है तो आप closable item भी की list भी बना सकते हैं इसके लिए आपको ध्यान देना है ये आपको javascript की property है वैसे तो अभी अपनने javascript पड़ी नहीं है फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं एक बता देता हूं ताकि आपके clear हो जाए अगर आपको list को अलग अलग करना है तो आपको span इस class का यूज करना पड़ेगा किस tag का यूज करना पड़ेगा span tag का यूज करना पड़ेगा देखिए span tag लिखा हूँ है इसका यूज करना पड़ेगा फिर आपको एक property यूज करनी पड़ेगी on click जब मैं click करूँ तो ये close होनी चीए, क्या ये आपको याद ही करना पड़ेगा, ये JavaScript का code है, this मतलब इसको parent element कौन सा है, span में जो लिखा हूँ है, parent element dot अपन क्या लगा रहे हैं, अपने जो लगाई है style, display none हो जाए, मतलब इस पे जैसे ही मैं close करूँ, तो ये इसकी property क्या हो ज नन हो जाए, दिखाई ना दे, तो तीनों list में हमने ये लगा रखा है, आप देखिए, जैसे ही मैं इस पर click करूँगा, ये गायव हो जाएगा, जैसे ही मैंने इस पर click किया, गायव हो गया, आप जैसे ही run करूँगा, वापस आ जाएगे, तो ये आपको एक property जरूर अभ लेगी, तो I hope आपको clear हो गया होगा, padding space भी दे सकते हैं, देखिए, दो का उधारण भी बताया है, आपको padding space देने के लिए लिखना क्या है, W3 padding, यहाँ पर कोई space नहीं है, left side में, यहाँ पर देखिए, space बना हुआ है, तो आप इस परकार से padding space भी दे सकते हैं, ये आपको Li में देना पड़ेगा, किसमें देना पड़ेगा, ये style का मैंने आपको बता दिया, जितनी screen पर आपको आपके table को देखना है, उतना आप लिख सकते हैं, यहाँ पर देना पड़ेगा, W3 padding आपको small देनी है, आपको large देनी है, medium देनी है, कैसी देनी है, देखिए, ये change हो इस प्रकार से आप padding space दे सकते हैं, देखिए, यहाँ पर large DVR और यहाँ पर DVR small, तो दोनों में आपको अंतर नजर आ रहा होगा, large और small के अंदर, उसके बाद में ऐसे आवतार list भी आप तयार कर सकते हो, जैसे आजकल जो social media website है, उनमें आवतार की list होती है, आवतार में photo आती है, automatic वो list भी आप ऐसे तयार कर सकते हो, photo भी दे सकते हो, list की width अभी अपने देख ली कि आपको किस में लगाना है, style के अंदर, screen का कितने percent आपको लगाना है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो, तो वो list उतने, उतनी area के अंदर, automatic सो हो जाएगी, ठीक है, clear हो चुका है यह देखिए 30% पर है, हम इसको थोड़ा सा बढ़ा के देखते हैं, वहीं मैंने 50% पर कर दिया, तो देखिए बढ़ गई न, automatic ही, तो इस प्रकार से आप change कर सकते हो, 30%, 80%, और teeny list अभी अपने जैसे table में लिखा था, अगर teeny list सोटे, अगर आपको font चीए, तो आप लिख दो W3 teeny, अगर आपको small font चीए, तो आप लिख दो W3, small थोड़े से बढ़े हो जाएगे, अगर आप large लिखते हो, तो इस प्रकार से आजाएगे, अगर आप X large लिखते हो, तो और item की list बढ़ी हो जाएगी, अगर आप XX large लिखते हो, तो item की list और बढ़ी हो जाएगी, और अग अगर आप जंबो लिखते हो तो पहला आपको बड़ा दिखेगा बाकि थोड़े स्मॉल दिखेंगे तो आई होप आपको लिस्ट भी क्लियर हो चुका होगा मुझे आईनो कि वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है लेकिन अपन इमेज और कर लेते हैं आपको इमेज का भी पहले बताया हुआ है तो इस प्रकार से images आप इस प्रकार से रख सकते हैं, rounded रख सकते हैं, कोने से round रख सकते हैं, image को किस में ले सकते हैं, circle में ले सकते हैं, image को border दे सकते हैं, image पर text भी दे सकते हैं, ये rounded image है, तो rounded image लाने के लिए आपको केवल क्या लिखना है, w3 round लिख देना है, example में देख ले चाहिए तो मैंने यहां पर लिखा image ले ली एक class ले ली आप देखे राउंड में small होती है एक तो value एक होती है large एक होती है extra large मतलब round छोटा देखे आपको यहां मालूम पड़ेगा यह देखे यह थोड़ा सा यह small है यह large है यह extra large है यह xx large है और यह कैसा large है xxx large आपको लिखना क्या है बहुत ही simple है w3 round और xxx large जो भी आपको लिखना है वो आप लिख सकते हैं देखे राउंड में picture ऐसे प्रदर्शित हो जाती है थोड़ा छोटा करते हैं अगर आपको circle में image चीए तो आपको लिखना है w3 circle cable क्या लिखना है w3 circle जैसे कि यहां पे लिखा हूँ है देखे यह image आगी class में लिख दिया w3 circle और alternate अगर image सो ना हो तो उसका क्या आजए नाम आजए और screen पे कितने percent में आनी चीए 50 में और कम करके देख लेते हैं देखे छोटी होगी यह picture तो ऐसे आप circle में भी picture को ला सकत हैं अगर आपको border देना है picture के चारो तरफ तो आपको लिखना है w3 border क्या लिखना है w3 border अगर लिख देते हैं तो picture के चारो तरफ क्या आ जाएगा border आ जाएगा ठीक है तो इस प्रकार से आपके समझ में आगया होगा एक picture को अपन एक card के रूप में भी set कर सकते हैं तो देना है W3 card लिख देना है तो इस प्रकार से किसी person की picture लिए इसने अवतार की alternate अगर उसकी फोटो सो नहीं हो तो उसका नाम सो जाए width 100% पे आए और इस प्रकार से आप इसको किसमें लिख सकते हो W3 card 4 इसके value 4 दिए अगर फोटो सो नहीं हो तो उसका नाम सो जाए तो card की रूप में भी अपन set कर सकते हैं फिर image की उपर text लगाना हो तो आपको W3 display classes का use करना पड़ेगा तो आप कैसे लिखोगे देखिए कहां पे सो होना चाहिए ये तो अपने क्या लगा दी picture लगा दी अगर picture सो नहीं हो तो उसका alternate नाम आजे उसके बाद में div class display top left में top left देखो top left top left w3 container आ गया top left नाम आ जाएगा फिर top right में नाम आना चाहिए top right देखिए top right नाम आ रहा आप कहीं भी नाम लिख सकते हूं ये आपको properties बताई भी है तो आप इसको try it yourself पे क्लिक करके कर सकते हो responsive image बनानी है जैसे आपको मैंने responsive table बताई थी कि screen के इस आप से देख responsive लिख देना है उसके बाद में opacity अगर आपको picture की change करनी है देखिए ये normal picture है ये opacity minimum है ये opacity थोड़ी high है और ये maximum opacity है तो आपको लिखना कैसे है इसको देखिए अलग लग picture है ये इसकी 100% opacity है यहाँ पे देरक किये है कुछ भी इसमें नहीं कर रखा फिर opacity देखो ये लिखन करनी है कि small करनी है या percent में भी दे सकते हो आप देखो 75% तो 75% है इसमें 60% opacity है और last वाली में देखिए 25% है इसको मैं change करके दिखाता हूँ 40% opacity तो देखिए last वाली में 40% opacity change हो सकी है मतलब आपको opacity picture की कितनी दिखानी है अगर picture को gray scale में दिखाना है तो भी आप दिखा सकते है देखिए ये gray scale के अंदर ये normal picture है इसमें आपको कुछ भी आपने change नहीं किया है उसके बाद में देखिए आपने लिखा है w3 gray scale minimum थोड़ा सा gray scale आपको color दिखाई दे रहा होगा उसके बाद में आपने किया है gray scale w3 gray scale में gray black और white तीन color प्रदेशित होते हैं और last वाले मे आपने क्या किया है gray scale max आपने अगर कर दिया तो दो ही colors होंगे black and white कौन से colors होंगे black and white तो इस प्रकार से आप इसको practical करके देख सकते हैं सेपिया क्या होता है w3 sapia classes as a sapia effect भी दे सकते हैं आप जैसे आपने लिखा है पहले में देखिए w3 sapia minimum है यह normal picture है यह minimum है यह इससे थोड़ी high है और यह maximum है यह sapia color है ठीक है howard effect भी देखिए आप ऐसे दे सकते हैं picture पे howard w3 howard opacity दे रखिए मैंने ऐसे howard gray scale दे रखा है जैसे ही मैं इस पे mouse का cursor ले जाता हूं तो picture किस में change हो जाती है gray color में change हो जाती है उसके बाद में howard sapia यह अभी जो अपन ने पढ़ा था है उसमें change हो जाता है opacity अगर off करनी है तो आप off भी कर सकते हैं जैसे ही इस पे cursor ले के जाते हैं तो आपको लिखना क्या है w3 howard opacity अगर ले नी है और अगर off करनी है तो w city howard opacity क्या लिख दीजिए आफ लिख दीजिए, तो आफ जैसे ही अपन लिखेंगे, तो देखिए अब opacity है, मतलब इस पे लगा रखिए, देखिए opacity, alternate नाम आ रहा है, इसका opacity, हावर opacity यहां पे क्या कर रखिए, देखिए, आफ कर रखिए, तो यह opacity, पहले opacity में है, अब नहीं है, तो हावर पे opacity लगा भी सकते हैं और हटा भी सकते हैं, आप photo album भी create कर सकते हैं, photo album create करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कौन सी class का use करना है, यह example इसमें दे रखा है, देखिए, photo album आई है, तो इस परकार से आप photo album भी, अलग लग due तयार करके आप photo album भी तयार कर सकते हैं, विन आपको पहले डाउनलोड कर लीजिए अपने computer में, और उसके इसाब से यह creative हो जाएगा, I hope आपको आज वाली तीनों classes समझ में आगी होगी, W3 table है, W3 list है, W3 image है, चूँकि मैंने website से सीधा इसलिए बताया है, एक तो जो classes है वो ज़्यादा है, और दूसरा अपनी पहले से यह पड़ी भी है, तो जब कोई चीज पड़ी भी होती है, तो केवल class का use ही आपको करना है, आप भी यहां से सीधा practical कर सकते हैं, और ज्यादा बेस्ट यह है कि आप इनकी classes याद करें, मुझे यह मालूम है कि classes ज्यादा है, लेकिन अपनी मजबूरी है कि अपने को classes याद करनी पड़ेगी, अगले वीडियो लेक्चर में हम जो इसका बचा हुआ पार्ट है, जो की है W3 grid, वो कवर करेंगी, यह थोड़ा advanced पार्ट है, इसको थोड़ा सा समझाना पड़ेगा, तो मैं अगले वीडियो लेक्चर में इसको आपको समझा पाऊंगा, I hope आपने यह class enjoy की होगी, थोड़ी सी boring class थी, लेकिन अब classes हैं, तो इनको याद तो अपने को करना पड़ेगा ही, मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए, जय हिंग, जय भारत, ठैंक्यू